नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती बर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Green Garden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों, आज मैं फिर हाजिर हूँ एक नई और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, बहुत ही अच्छी जानकारी दोस्तों। आ, मैं ये काम कर रही थी, फर्टिलाइज़र डाल रही थी सरसों खली का। तो क्योंकि मैं जो करती हूँ वही चीज़ मैं आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ जो आ, मेरे सामने आती है और मैं उसका हल निकालती हूँ, तो वही चीज़ें मैं आप लोगों के साथ में वीडियो बना के और बताती हूँ। तो दोस्तों, कभी-कभी जो liquid fertilizer है सरसों खली का, उसमें हम, हम जब डालते हैं अपने प्लांटों पर तो कभी-कभी गमले में जो फंगस लग जाती है तो उसको, उसका निदान क्या है कि हमारे गमलों में फर्टि जो liquid fertilizer उससे फंगस कम लगे या ना लगे। तो आज उस विषय में मैं बात करूँगी। और, और एक चीज़ और है दोस्तों कि हम यही सरसों खली का liquid fertilizer को ज़्यादा दिन तक कैसे सेव करके रख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों दो तीन दिन के बाद में ही उसमें बैक्टीरिया हो जाती है, कीड़े पड़ जाते हैं, तो हम डाल नहीं पाते हैं। तो हमें ज़्यादा दिन तक स्टोर रखना हो तो हम किस प्रकार क्या उसमें ऐसा उपाय करें जो कि हम ज़्यादा दिन तक सेव करके रख सकें। तो दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। कभी-कभी ऐसा होता है दोस्तों कि छोटी-छोटी सी जो जानकारियाँ होती है वो हमारे गार्डनिंग करने में, हमारी, हम जब गार्डनिंग करते हैं तो उसमें बहुत ही सहायता मिलती है हमें, छोटी-छोटी सी बातें। तो चलिए दोस्तों, आज मैं वही चीज़ शेयर करूँगी और थोड़ा सा अपडेट तो मैं दिखाना बनता ही है दोस्तों कि अभी मेरे गार्डन में क्या काम चल रहा है। तो चलिए मैं आज बताती हूँ और शेयर करती हूँ, क्योंकि दोस्तों हर जो भी हम काम करते हैं हर एक काम को शेयर करते हैं। तो चलिए, तो ये देखिए दोस्तों, मेरे यहाँ अभी रिपोर्टिंग का काम चल रहा है और क्योंकि थोड़ा सा मैं डिले हो गई थी, लेट हो गई थी रिपोर्टिंग करने के लिए, और क्योंकि कुछ घर में भी काम थे, तबीयत भी ठीक नहीं लग रही थी और थोड़ा सा फंक्शन वगैरह भी था घर में। तो ये जो छत है ये ऐसी ही खाली पड़ी थी, काफ़ी समय से मैं तैयारी कर रही थी, लेकिन अब मैं फुल मतलब इसी में लग गई हूँ। तो दो, दोस्तों देखिए मैंने कौन-कौन से, ये देखिए क्लांचों की केयर तो मैं सभी की कर रही थी, लेकिन बस रिपोर्टिंग नहीं करी थी मैंने। ये देखिए कौन-कौन से चार पांच कलर है मेरे क्लांचों के, और इधर पिटूनिया है और इधर इम्पेशंस भी है मेरे, और इधर ये मैंने पूरे जो जो पौध लेके आई थी दोस्तों, पौध जो एक रुपए की एक पौध लेके आई थी, उन्हीं से मैंने पहले ग्रो बैग में करा। ग्रो बैग के बाद में मैंने फिर इसको गमला दिया। तो दोस्तों जब स्टार्टिंग में मैंने जब सीडलिंग लेके आई थी छोटी छोटी सी, तो सबसे पहले मैंने सीडलिंग प्लेट में किया, फिर उसके बाद में ग्रो बैग में किया, उसके बाद में फिर मैंने फाइनल ये रिपोर्टिंग की। तो इस प्रोसीजर के चक्कर में काफ़ी टाइम लग गया दोस्तों। तो अब फाइनली रिपोर्ट कर दिए मैंने सारे गमलों में। ये देखिए दोस्तों, ये सारी मैंने जो सेपलिंग लेके आती हूँ तो इस प्रकार मैं सीडलिंग में कर देती हूँ। और इसके बाद इसके बाद में ये देखिए, ये ग्रो बैग जो है इसमें मैं ट्रांसफ़र करती हूँ। तो ये भी मैंने सारे ट्रांसफ़र किए हैं। अब इनके बाद में मैं फाइनली पॉट में रिपोर्ट करूँगी। और अभी भी मेरी जो सीडलिंग तैयार है दो, दोस्तों मेरी गोल्ड की मैंने चार तीन से चार कलर ये देखिए ग्रो किए हैं सीड्स। ये देखिए अच्छे खासी हो गई है। अब इनको भी मैं सीडलिंग प्लेट में आ, करके और फिर लास्ट पॉट में करूँगी। तो चलिए दोस्तों, अब हम अपने जो टॉपिक है उस पर आते हैं और मैं बताती हूँ। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं बताती हूँ कि हमारे गमलों में फंगस क्यों लग जाती है। कभी कभी ऐसा हो जाता है कि लग जाती है फंगस, फर्टिलाइज़र ऐसा है, क्योंकि अगर हम देखो जैसे हम ये घोलते हैं फर्टिलाइज़र जब गाढ़ा रहता है और फिर उसमें डोलेट करते हैं, तब भी उसमें थोड़ी थोड़ी जो सरसों खली की जो भूसी होती है वो रह जाती है। और वही चीज़ फिर हम जब फर्टिलाइज़र डालते हैं तो उसके साथ में गमले में चली जाती है, तो वो फंगस का रूप ले लेती है। और मैं क्या करती हूँ दोस्तों, इसका क्या उपाय करती हूँ जो मेरे गमलों में और जो मेरी मिट्टी है उनमें और जड़ों में फंगस ना लगे, तो उसके लिए मैं क्या करती हूँ मैं बताती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, इसमें कितनी सारी ये जो सरसों खली का जो रहता है वो रहती है। और अगर हम ऐसे डिलीट करके पानी में और डाल देंगे तो ये सारा जाके हमारे गमलों में जम जाएगा। और मैंने एक डेमो भी किया है, वो भी मैं बताती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने इसमें डाला, एकदम बिना छने डाला, तो इसमें ये देखिए ये जम गया है, ये देखिए। और ये सूखा एक पेड़ है उसमें, क्योंकि मैं अगर उसमें डालती तो मेरा प्लांट ख़राब हो सकता था, इसलिए मैंने ये फालतू जो एक प्लांट सूख गया है उसमें ये देखिए ये जो जम गई है। और ये अगर हम ऊपर नीचे नहीं करेंगे तो ये फंगस का कारण हो सकती है, मिट्टी में मिल जाएगा और फिर फंगस लग जाएगी। क्योंकि ये दोस्तों सरसों एक अनाज का रूप में, अनाज में बहुत जल्दी फंगस लग जाती है।
तो दोस्तों मैं क्या करती हूँ, मैं इसको ऐसे घोल लेती हूँ और जितनी क्वांटिटी में मुझे चाहिए रहता है, जैसे मैं 20 लीटर पानी में ये एक मग्गा मिलाती हूँ या डेढ़ मग्गा मिलाती हूँ तो मैं ये डायरेक्ट ऐसे घोल कर और फिर ये ले लेती हूँ। और इस प्रकार ये एक छन्नी आती है, छन्नी में मैं छान लेती हूँ। ये देखिए, इस प्रकार हम छन्नी में छान लेते हैं। ये देखिए, और फिर ये मेरा 20 लीटर होगा ये मेरा टब, और ये मैं एक मग्गा ले रही हूँ। और ये देखिए बहुत ही गाढ़ा होता है दोस्तों कि छन्नी में से भी नहीं नीचे निकलता है। देखिए कितना गाढ़ा है। तो इसको मैं क्या करती हूँ, जैसे ये पानी में तो मुझे मिलाना ही है तो मैं इस प्रकार ऐसे करती हूँ तो ये जल्दी से ये छन जाता है और पूरा ये जो गाढ़ा गाढ़ा पानी है ना, ये इसके अंदर चला जाता है। इस प्रकार ये देखिए मैं पूरा छान के बताती हूँ और ये ऐसे ऐसे करके और ये थोड़ा सा हिला हिला के हम ऐसे करेंगे ऐसे तो बहुत जल्दी से ये धुल भी जाएगी। ये जो सरसों खली में ज़रा ज़रा थोड़ा सा भी हमारा फर्टिलाइज़र फालतू नहीं जाता है, पूरा धुल जाता है सा ये पानी में, ज़्यादा पानी में, और फिर ये इस प्रकार छन जाता है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों कितना सारा निकला है, ये एक ही मग्गे में देखिए कितना सारा निकला है। ये इस प्रकार हम छान लेते हैं और ये पूरा फर्टिलाइज़र इसमें मिला देंगे इस प्रकार में और अच्छे से इसको घोल लेंगे और फिर हम अपने प्लांट पर डाल देंगे अपने गमलों में। ये देखिए दोस्तों कितना पतला हो गया है और फिर भी उसके बाद भी हम जब अपने गमलों में जैसे देंगे इस प्रकार ऐसे दे दिया, फिर उसके बाद में क्या करेंगे दोस्तों, एक गमले में ये एक मग्गा, बड़ा अगर पॉट हो तो एक मग्गा या आधा मग्गा। फिर दोस्तों हम क्या करेंगे, दो दिन बाद में हम ये जो मिट्टी हमने जो सरसों खली डाली है उस मिट्टी को आसपास से हम गुड़ाई कर देंगे। अगर थोड़ी बहुत भी अगर बच जाती है जो फंगस का कारण हो सकती है तो मिट्टी ऊपर नीचे करने से फंगस नहीं लगती है। ये दोस्तों, और फिर एक और चीज़ बताती हूँ। एक और चीज़ ये है कि हम ज़्यादा दिन तक के ये जो हमारा liquid fertilizer है हम ज़्यादा दिन तक के सेव करके कैसे रख सकते हैं। तो दोस्तों ये ज़्यादा दिन तक, क्योंकि हम दो तीन दिन में इसमें कीड़े हो जाते हैं, बैक्टीरिया पैदा हो जाती है और कीड़े लग जाते हैं, तो तीन से चार दिन में इसको हम यूज़ करना पड़ता है। और अगर ज़्यादा दिन हम पाँच छः दिन अगर इसको रखते हैं तो इसमें बारीक बारीक वाइट कलर के कीड़े हो जाते हैं, तो वो कीड़े ना लगे, जैसे बच गया हमारा, डालते डालते बच गया तो उसको हम सेव करके रख सकते हैं ज़्यादा दिन के लिए। तो मैं क्या करती हूँ कि ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये फंजीसाइड पाउडर है ये। तो या तो आप ट्राइकोडर्मा ले लो या सांप नाम का भी आ, आ, आता है और ये मेरा सफल है। तो ये सांप के जैसी ये सफल है, इसका कलर देखिए ऐसा है, वाइट कलर में भी आता है और ये थोड़ा सा ये इस कलर में है ये। तो आप क्या कीजिएगा कि इसमें हमारे लिक्विड में एक लीटर पानी या आधा मग्गा पानी लेकर, इस प्रकार आधा मग्गा पानी लेके इसमें दो चम्मच तीन चम्मच, क्योंकि क्वांटिटी ज़्यादा है उसके हिसाब से, अगर कम क्वांटिटी है तो आप दो चम्मच घोल लीजिए, अगर ज़्यादा हो तो दो तीन चार, मेरे तो काफ़ी प्लांट है तो मैं इसमें कम से नहीं कम इसमें तीन चम्मच मिलाती हूँ, आप एक चम्मच मिला सकते हैं, एक से भी काम चल जाता है। एक चम्मच आप इसमें ऐसे घोल कर और इसमें मिला दीजिए, इसमें मिला दीजिए घोल कर। और फिर क्या कीजिए कि और ज़्यादा बचत करना है कि बिल्कुल कीड़े ना लगे, तो फिर मैं क्या करती हूँ, ये वाला जो insecticide है तो इसकी तीन दिन चार दिन बाद में इसमें कैसे भी हम सेव करके रखेंगे कीड़े लग ही जाते हैं दोस्तों तीन चार दिन के बाद में। तो फिर मैं इसमें insecticide आधा ढक्कन डालती हूँ, जो छोटा ढक्कन आता है ना हमारे दवाइयों का, और इसमें जो बड़ा ढक्कन आता है उसका तो एक चौथाई भाग ही डालती हूँ इसमें, क्योंकि काफ़ी हो जाता है। एक चौथाई भाग डालने से बहुत तेज़ होती है insecticide, तो सारे कीड़े मर जाते हैं और बैक्टीरिया उत्पन्न ही नहीं होता है, कीड़े होते ही नहीं है, अगर होते भी है तो वहीं के वहीं ख़त्म हो जाते हैं। तो दोस्तों ये मेरा कम से कम पंद्रह दिन का है लिक्विड, ये देखिए पंद्रह दिन का है, लेकिन इसमें आपको एक कीड़े नज़र नहीं आ रही है और ना ही एक बदबू भी नहीं आ रही है। चार पाँच दिन बाद में इसमें बदबू भी ख़त्म हो जाती है दोस्तों। और जितना पुराना फर्टिलाइज़र होता है ना, उतना कीमती और बहुत ही अच्छा गुणकारी होता है, क्योंकि जो गर्मी होती है वो पूरा ऑब्जर्व कर लेता है और ठंडक पैदा करता है, क्योंकि सरसों खली में गर्मी तासीर होती है। तो आप ऐसे करोगे तो बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र बन जाएगा हमारा और हम सेकंड टाइम में इसको यूज़ भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी मेरी जानकारी। अगर आप लोगों को मेरी जानकारी अच्छी लगी तो मेरी जानकारी मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।